दोस्तों कोरोना का तो खैर इस समय इंडिया में चल ही रहा है और ऐसे में आपको जिम्मेदारी भी बनती है और सरकारी गाइडलाइंस भी है कि हम घर से घर से बाहर कम से कम निकलें। तो ऐसे में अगर आप एक स्मार्टफोन यानी कि सिम लेना चाहते हैं या फिर सिम को पोर्ट कराना चाहते हैं तो यहाँ पर आपके लिए काफ़ी अच्छी खबर है, क्योंकि जियो जो है ना उसने एक नई सर्विस लॉन्च कर दी है जहाँ पर आपको जो है ना जो सिम है जियो की वो घर पर डिलीवर की जाएगी, यानी कि आपको एक कदम बाहर घर से नहीं निकलना है। और अगर आप अपना नंबर पोर्ट कराना चाहते हैं तब भी आपका जो है ना पूरा का पूरा प्रोसेसर है प्रोसेस है वो आपको ऑनलाइन हो देखने को मिलेगा और जो सिम है वो घर पर डिलीवर की जाएगी, यानी कि आपको घर से बाहर नहीं निकलना पड़ेगा। तो आज आज इस वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चंद्रशेखर राजपूत, आप देख रहे हैं latest guruji. तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी आइकन को दबा लीजिए, क्योंकि मैं इस तरह से कमाल की टेक्नोलॉजी वीडियो लेके आता रहता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं, सबसे पहले अगर आप ऑनलाइन जियो की सिम मंगाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको कुछ ऑनलाइन यानी कि जियो की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर जाकर कुछ प्रोसेस करना होगा। छोटा सा प्रोसेसर है, बहुत प्रोसेस है, बहुत आसानी से ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। तो सबसे पहले आपको गूगल क्रोम खोलना होगा और गूगल क्रोम में टाइप करना होगा जियो। तो जियो जो है ना वो टाइप करेंगे, जियो डॉट कॉम इस तरह से आएगा। तो ये जो है ना उसकी ऑफिशियल वेबसाइट है और यहीं पर आपका सारा का सारा काम समाप्त हो जाएगा और आपको सिम मिल जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस तरह से ये जियो का जो है ना वो खुल के आ गया है। तो इधर देख सकते हैं आप ट्रिपल बार आपको दिख जाएगा, यहाँ पर इस पर सिंपल सा क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर जो देख सकते हैं पांचवा जो ऑप्शन है सिम home delivery. जी हाँ दोस्तों, यही ऑप्शन हमारे काम का है। तो जितना भी काम होगा वो इसी ऑप्शन में हो जाएगा। तो हम सिंपल सा इस ऑप्शन को क्लिक कर लेते हैं। इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमको एक नया पेज खुल के आएगा, जहाँ पर हम कुछ देख सकते हैं, कुछ ऑप्शन हमको देखने को मिल जाते हैं, कुछ चीज़ें यहाँ पर मिल जाते हैं। Get a new SIM get a new Jio SIM delivered at your door step. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर कंपनी कह रही है कि आप जो है ना नई सिम अपने दरवाजे पर पा सकते हैं, आपको यहाँ से बाहर नहीं निकलना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर पेज में कि कुछ इन्फॉर्मेशन आपके द्वारा मांगी गई है। अगर आप नई सिम चाहते हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएगा कि आपको नाम भरना पड़ेगा और मोबाइल नंबर। मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको वो भरना पड़ेगा जो आप अभी इस्तेमाल कर रहे हैं, किसी भी कंपनी का हो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो मोबाइल नाम भरेंगे और मोबाइल नंबर भर देंगे और जो है ना जनरेट ओ टी पी जनरेट कर लेंगे तो आपका यहाँ पर एक तरह से रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपका जो जनरेट ओ टी पी हो जाएगा तो इसके बाद आपको एक ऑप्शन निकल के आएगा, वहाँ पर आप करेंगे प्लान को सिलेक्ट। प्लान को सिलेक्ट करने के बाद आपको कुछ डिटेल देनी पड़ेगी और इसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब आपके दिमाग में काफ़ी सारे सवाल आ रहे होंगे और उन सवालों का जवाब मैं अभी कुछ ही देर में इस वीडियो में दे दूंगा। इसके अलावा मैं बात कर लेता हूं उन लोगों के बारे में जो अपना जो सिम है ना वो पोर्ट कराना चाहते हैं जियो में, अपना पुराने नंबर को जियो में पोर्ट कराना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको एक मैसेज भेजना पड़ेगा, यानी कि पोर्ट जो है ना टेन डिजिट का मोबाइल नंबर डाल के भेज देंगे। जो आपको प्रोसेस इसमें दिखाया गया है सेम इसी तरह से लिख के इसको यहाँ पर भेज देना है। ठीक है, अब आते हैं सवाल। यहाँ पर काफ़ी सारे सवाल हैं जिनका जवाब मैं दे दूंगा। यहाँ पर ये है, ये है, कम से कम सात आठ सवाल हैं और उन सभी सवालों का जवाब यहाँ पर जियो ने साफ साफ लिख दिया है ताकि किसी को कोई दिक्कत ना हो। तो सबसे पहले सवाल आता है कि कितना चार्ज हमको यहाँ पर देना पड़ेगा। तो जियो पहले से ही सिम फ्री दे ही रहा है, तो सिम जो है ना वो आपको फ्री मिल जाएगा। बस जो चार्ज है वो प्लान का लगेगा आपसे, यानी कि जो प्लान आप उस नई सिम में ले रहे हैं उसका जो चार्ज है वो आपको यहाँ पर देना पड़ेगा। इसके अलावा दूसरा क्वेश्चन निकल कर आता है कि मैं पे कैसे करूँगा, यानी कि पैसा कैसे देना होगा हमको, कैश ऑन कैश देना होगा या फिर पहले से ही हमको देना पड़ेगा। तो जो है ना जो आपका जो जियो रिप्रेजेंटेटिव है वो आपके घर आएगा, वहीं पर आपका वो तुरंत प्लान सेलेक्ट करेगा और वहीं पर आपसे पेमेंट लेगा। पेमेंट आप डेबिट क्रेडिट कार्ड से कैसे भी दे सकते हैं, कैश में भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर आपको कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। अब अगला क्वेश्चन निकल कर आता है कि डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए। डॉक्यूमेंट वगैरह आपको voter I D card, Aadhaar card वगैरह और ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह हो वो आप वहाँ पर दे सकते हैं, फ़ोटोकॉपी वगैरह दे सकते हैं। तो यहाँ पर वो हो जाएगा। हो सकता है कि फ़ोटोकॉपी देने की ज़रूरत ना पड़े क्योंकि आजकल डिजिटल ज़माना है और वो आपका इस मोबाइल से फ़ोटो खींचकर भी आपका काम चला सकता है। इसके अलावा अब मैं आप बता दूं कि अगर आप डिलीवरी शेड्यूल तो कर ही सकते हैं और यहाँ पर कि आपको किस दिन आप घर रहेंगे और आपको वहाँ पर डिलीवरी किस दिन चाहिए वो आपको यहाँ पर आसानी से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप इसको रिशेड्यूल डिलीवरी करना चाहते हैं तो डिलीवरी को रिशेड्यूल भी कर सकते हैं, अपने हिसाब से डिलीवरी का दिन या टाइम चुन सकते हैं। इसके अलावा जो अगला क्वेश्चन निकल कर आता है, what are the current Jio postpaid and prepaid plans. अगर आप प्लान के बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ पर कुछ लिंक्स दिए गए हैं, उन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दो लिंक्स दिए गए हैं, उन पर क्लिक करके आप प्लान अच्छे से पता कर सकते हैं। इसके बाद मैं बात करूँगा अगले प्लान की, how do I convert Jio prepaid to postpaid connection. तो यहाँ पर इसके बारे में भी अच्छे से बता दिया गया, कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। और यहाँ पर कितना टाइम लेती है आ, सिम एक्टिवेट होने में, तो नॉर्मली पहले जितना टाइम लेती थी उतना ही टाइम ये सिम भी लेने वाली है आपसे एक्टिवेट होने में। तो उम्मीद है कि आपको दोस्तों ये प्रोसेस पूरा प्रोसेस पूरा समझ में आ गया है। अगर कुछ प्रॉब्लम आती है प्रोसेस पूरा करने में तो आप कमेंट में जवाब आ, अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। वहाँ पर मैं मैं हर किसी के कमेंट का जवाब देता हूँ, तो आपके भी कमेंट का जवाब मैं दूंगा और ज़रूर दूंगा, कोशिश नहीं मैं ज़रूर देता हूँ। दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एवं शेयर कर दीजिए। अगर वीडियो पसंद नहीं आया तो डिसलाइक कर दीजिए और रीज़न कमेंट में बता दीजिए। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।